Hello and welcome to the DevJu classes. आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल devjuclasses में स्वागत है। आपका एग्जाम का पेपर 25 तारीख को है। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने जो पार्ट वन था, अगर आप अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जा करके पहले पार्ट वन देख लीजिए। उसमें आपका वास्तविक संख्याएँ से लेकर के त्रिभुज तक के जो इंपॉर्टेंट MCQs आ सकते हैं या फिर, अ, जितने भी MCQs उन सारे चैप्टर से बन सकते हैं, उसका हमने, हम लोगों ने डिस्कस किया है उस वीडियो में। और इस वीडियो में ये जो पार्ट टू है, इसमें हम लोग निर्देशांक ज्यामिति से आगे वाले जो चैप्टर्स हैं उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, कौन-कौन से क्वेश्चंस आ सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आपका, अ, कल, अ, सब्जेक्टिव का भी कुछ जो सेक्शन सी है उसके क्वेश्चंस को लेकर के हम आएँगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए देखते हैं हम लोग पार्ट टू में निर्देशांक ज्यामिति से पहला जो चैप्टर उठाएँगे हम लोग निर्देशांक ज्यामिति उठाएँगे और उससे हम लोग देखेंगे। उस ये आपका क्वेश्चन है, बीस तक हम लोगों ने करा रखा है, अ, प्रीवियस वीडियो में, और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे निर्देशांक ज्यामिति। तो निर्देशांक ज्यामिति से ये आपका एक वाई एक्सिस यानी वाई अक्ष और ये आपका एक्स अक्ष। ओरिजिन जो होता है यानी मूल बिंदु, मूल बिंदु की दूरी, अ, मूल बिंदु का जो कोऑर्डिनेट या फिर निर्देशांक वो कितना होता है, जीरो जीरो। कितना होता है, जीरो जीरो। ठीक है, तो मूल बिंदु का निर्देशांक पूछा जा सकता है। अगर वाई अक्ष से कोई भी एक पॉइंट ले लेते हैं, जैसे ये पॉइंट मान लीजिए ए है, ये क्या होगा, एक्स और वाई, इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, एक्स और वाई। इसका मतलब है कि वाई अक्ष से एक्स दूरी पर है और एक्स अक्ष से वाई दूरी पर है। ठीक है, दूसरा चीज कि अगर कोऑर्डिनेट एक्स और वाई है तो एक्स को हम लोग बोलते हैं एब्सिसा और वाई को बोलते हैं ऑर्डिनेट, वाई को बोलते हैं ऑर्डिनेट और इसको बोलते हैं एब्सिसा। ठीक है, हिंदी में बोलेंगे इसको भुज और इसको बोलते हैं कोटि। ठीक है, भुज और कोटि। फिर हम लोग देखेंगे दूरी सूत्र। दूरी सूत्र क्या है, यानी दो कोऑर्डिनेट है, एक है आपका एक्स वन और वाई वन और दूसरे कोऑर्डिनेट है एक्स टू और वाई टू। इन दोनों कोऑर्डिनेट में जो दूरी होगी वो क्या हो जाएगी, रूट के अंदर x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। ये आपका क्या हो गया, दूरी सूत्र, ठीक है। इन दोनों कोऑर्डिनेट्स के बीच की दूरी, ठीक है, इन दोनों निर्देशांक के बीच की दूरी। विभाजन सूत्र क्या कहता है, अगर एक पॉइंट है ए जो है आपका एक्स वन और वाई वन और दूसरा पॉइंट है बी एक्स टू और वाई टू, ठीक है। एक पॉइंट पी है जो इसको क्या कर रहा है, विभाजित कर रहा है एम वन एम टू अनुपात में। अनुपात क्या है, M one is to M two, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, एम वन एम टू जब हो गया तो सूत्र क्या कहता है, एक्स अक्ष जो होगा, ये पॉइंट पी है जिसका एक्स और वाई आपको निकालना है, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, M one X two plus M two X one by M one plus M two, M one X two plus M two X one by M one plus X two, ठीक है। उसके बाद y, जब y की बात करेंगे तो y is equals to M one Y two plus M two Y one by M one plus M two, clear है। तो ये हो गया, एक हो गया x और दूसरा हो गया y, ठीक है। अब देखिए यहां से आगे अगर हम लोग बात करेंगे तो अगर आगे बात करेंगे तो देखेंगे एक और चीज आपको आ, मिलेगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल। क्या मिलेगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल में क्या है, मान लो एक ट्रायंगल है, ये आपका एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा आपका एक्स टू और वाई टू, ये एक्स थ्री और वाई थ्री। तो यहाँ से दो क्वेश्चंस बनते हैं, या तो पूछ देगा कि तीन कोऑर्डिनेट दिए हुए रहेंगे और पूछा जाएगा कि कोलिनियर है कि नहीं, संरेखी है कि नहीं, ये दिखाइए, या दूसरा दे देगा त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए। ठीक है, क्या दे देगा, या तो दे देगा कि कोऑर्डिनेट, अ, जो है वो आपका संरेखी है कि नहीं, और दूसरा क्या दे देगा, दूसरा दे देगा कि कोऑर्डिनेट्स जो है वो, अ, ए, एरिया, मतलब सीधे त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको निकालने के लिए दे देगा। ठीक है, चलिए, तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला हो जाएगा एक बट्टा दो, ठीक है, एक्स वन, एक्स वन ऐसे चलेगा, Y two minus Y three है ना, plus X two, X two two आ गया तो टू के बाद क्या हो जाएगा थ्री, तो Y three minus Y one plus X three, three आ गया तो थ्री के बाद क्या होगा वन, तो Y one minus Y two. ठीक है, ये मॉड में। तो ये है आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो हम लोगों ने निर्देशांक से जो भी फॉर्मूला है उसको हम लोगों ने देख लिया। ठीक है, अब क्या है, अगर कोलिनियर कहेगा, अगर ये संरेखी होगा तो ये आपका जीरो हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर। चलिए अब आइए हम लोग क्वेश्चंस को देखते हैं, यहाँ पे कौन से क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो आपका दिया हुआ है कि किसी बिंदु के वाई अक्ष से दूरी, उस बिंदु को क्या कहा जाता है, तो वाई अक्ष के दूरी को क्या कहा जाएगा, भुज। तो भुज इसमें कोई नहीं है तो इनमें से कोई नहीं, लेकिन यहाँ पे क्या दे दिया है, एक्स निर्देशांक और वाई निर्देशांक भी दिया हुआ है। ठीक है, निर्देशांक होता है कोऑर्डिनेट, तो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट। ठीक है, अब देखिए एक चीज थोड़ा सा आप ध्यान से देखेंगे कि ये एक्स अक्ष है और ये बिंदु है, इसका जो बिंदु होगा वो क्या हो जाएगा, एक्स और वाई, एक्स और वाई, वाई क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, और अगर एक्स से दूरी कहते हैं ये पॉइंट, तो ये हो जाएगा आपका एक्स जीरो हो जाएगा और वाई। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन कह रहा है कि y अक्ष से दूरी उस बिंदु का कहा जाता है। किसी बिंदु की y अक्ष से दूरी उस बिंदु का x निर्देशांक कहलाएगा कि y निर्देशांक कहलाएगा कि कोटि कहलाएगा कि इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्या कहलाएगा, भुज कहलाएगा। Y अक्ष से दूरी जो होती है उस बिंदु का क्या कहलाता है, भुज कहलाता है। ठीक है, चलिए अगर x अक्ष, x अक्ष का निर्देशांक अगर आपसे पूछेगा तो x अक्ष का निर्देशांक क्या हो जाएगा, x और जीरो, यानी y से दूरी, किससे दूरी, y से दूरी। तो x निर्देशांक, x अक्ष का निर्देशांक जो होगा वो क्या हो जाएगा, x और जीरो। Y अक्ष का निर्देशांक क्या हो जाएगा, जीरो और y। ये क्या हो जाएगा, x से दूरी, और ये क्या है, y अक्ष से दूरी। तो अगर यहाँ पे x अक्ष और y अक्ष का निर्देशांक रहता तो इसमें x अक्ष का निर्देशांक हो जाता। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। बिंदु दो और तीन की दूरी मूल बिंदु से होगी। मूल बिंदु से दो और तीन की दूरी क्या होगी? तो मूल बिंदु क्या हो गया, मूल बिंदु हो गया जीरो जीरो, और किसकी दूरी कह रही है, दो और तीन की दूरी। ठीक है, तो एक चीज ध्यान में रखें कि x1 one minus x to का whole square plus y one minus y two का भी होल स्क्वायर करिएगा तब भी सेम रिजल्ट आएगा। क्यों? क्योंकि स्क्वायर है, है ना। तो टू माइनस जीरो कितना हो जाएगा, रूट के अंदर टू माइनस जीरो कितना हो जाएगा, दो, दो का square plus three minus zero तो थ्री का स्क्वायर, दो दूनी के चार, तीन थ्री के नौ, तो कितना हो जाएगा, रूट थर्टीन, कितना हो जाएगा, रूट तेरह। तो मूल बिंदु से कितनी दूरी होगी, रूट तेरह। इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि आंसर क्या हो जाएगा, रूट तेरह। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेईस। ये आपका त्रिकोणमिति का परिचय जो चैप्टर है उससे है, है ना। तो क्या है कि nine x sec square A minus नौ ten tan square A. अच्छा, इससे पहले आपको क्या क्या याद करना है इससे।
इससे आपको सारा वैल्यू याद करना है, यानी साइन का जो वैल्यू है जीरो डिग्री पर जीरो, तीस डिग्री पर एक बट्टा दो, पैंतालीस डिग्री पर एक बट्टा रूट दो, है ना, साठ डिग्री पर रूट तीन बट्टा दो और नब्बे डिग्री पर वन। अब यही कॉस में यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, कॉस जीरो वन, कॉस तीस डिग्री ये वाला इधर आ जाएगा तो root three by two, cos पैंतालीस degree root one by root two, cos साठ डिग्री एक बट्टा दो और कॉस नब्बे डिग्री जीरो। ठीक है, तो किसी एक नंबर एक मार्क्स में जो mcq रहेंगे उसमें किसी का भी डिग्री भी पूछ देगा कि साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू बताइए, है ना, साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू बताइए, टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू बताइए, है ना। तो ये हो गया आपका किसकी वैल्यू, कॉस की वैल्यू, है ना। फिर क्या है, फिर आपका टेन, टेन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो बाई वन, तो टेन जीरो जीरो, एक बटा दो बटे रूट थ्री बाई टू, तो क्या हो जाएगा एक बट्टा रूट तीन, किस पर, तीस डिग्री पर, पैंतालीस डिग्री पर एक, साठ डिग्री पर रूट तीन, है ना, और नब्बे डिग्री पर इन्फिनिटी, अनंत। ठीक है, अब क्या है कॉसेक, कॉसेक का तो जीरो का उल्टा इनफाइनाइट, एक बटे दो का दो, इसका रूट दो, इसका दो बटा रूट तीन और वन का वन, पलट देंगे। कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक, तो सेक की अगर वैल्यू पूछेगी तो सेक जीरो वन, सेक थर्टी तो दो बटा रूट तीन, सेक पैंतालीस तो रूट दो, सेक साठ तो दो और सेक नब्बे तो जीरो का उल्टा इनफाइनाइट, यानी इन्फिनिटी, यानी अनंत, यानी यानी अपरिभाषित, अनडिफाइंड। ठीक है, चलिए कॉट पूछेगा तो कॉट में टेन का उल्टा, तो कॉट जीरो क्या हो जाएगा, अपरिभाषित, कॉट थर्टी डिग्री क्या हो जाएगा, रूट तीन, कॉट पैंतालीस डिग्री क्या हो जाएगा, वन, कॉट साठ डिग्री क्या हो जाएगा, एक बट्टा रूट तीन, और कॉट नब्बे क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट का उल्टा क्या हो जाएगा, जीरो। क्लियर है, तो ये आपकी वैल्यू है, है ना, सब पे, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, चलिए नौ सेक स्क्वायर ए माइनस नौ टेन स्क्वायर ए किसके बराबर है। अच्छा, इसके साथ साथ आप ये भी देखेंगे, एक मिनट, कुछ फार्मूला है उसको भी आप ध्यान में रखेंगे। Sine square theta plus cos square theta बराबर वन, यानी one minus sine square theta बराबर क्या हो जाएगा, cos square theta. One minus cos square theta बराबर क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। अच्छे, फिर साइन थीटा का उल्टा cosec theta, one by cosec theta, cos theta का उल्टा वन बाई सेक थीटा, ठीक है, और टैन थीटा का उल्टा one by cot theta. One, one plus tan square theta बराबर क्या हो जाएगा, sec square theta. One plus cot square theta बराबर क्या हो जाएगा, कॉसेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। Sec square theta minus tan square theta क्या हो जाएगा, one. Cot square theta, cosec square theta minus cot square theta क्या हो जाएगा, तब भी वन हो जाएगा। क्लियर है? तो ये फॉर्मूला है, इनको भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद आप देखेंगे कि साइन 90 माइनस थीटा, साइन 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा। क्या हो जाएगा, कॉस थीटा। वैसे ही कॉस 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, sine theta. Tan 90 minus theta यानी टेन 90 माइनस थीटा ये क्या हो जाएगा, कॉट थीटा, ठीक है। सेक 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, cosec theta. Cosec 90 minus theta तो sec theta, cot 90 minus theta तो tan theta, cos 90 minus theta तो साइन थीटा। क्लियर है? चलिए दो तरह के प्रश्न यहां से पूछे जाते हैं। एक प्रश्न पूछा जाएगा साइन 33 डिग्री माइनस कॉस संतावन डिग्री, ठीक है। देखिए साइन कॉस है और 33 और संतावन को जोड़ने के बाद 90 आ रहा है, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, सीधा, है ना। वन मार्क्स में इसको बनाने की आपको जरूरत नहीं है। अगर इसको बनाने के लिए रहता है तो क्या है, आप लोग पढ़े होंगे इसको, ये रिवीजन क्लास है तो इसलिए पूरे डिटेल से नहीं बताया जाएगा। लेकिन sine thirty three degree minus cos, cos को क्या लिख सकते हैं, 90 माइनस फिफ्टी सेवन है ना, तो 57 को 90 माइनस क्या हो जाएगा, 33 डिग्री। तो साइन 33 डिग्री माइनस कॉस 90 माइनस थीटा क्या हो जाता है, साइन थीटा, तो साइन 33 डिग्री, ये दोनों क्या हो जाएगा, कट जाएगा, कितना वैल्यू होगा, जीरो, ठीक है। तो इसीलिए अगर माइनस में दिया हुआ है इस, है ना, तो जीरो, और अगर साइन 33 डिग्री बटा कॉस सत्तावन डिग्री, ये दोनों को जोड़िए 90 डिग्री, साइन और कॉस है, टेन और कॉट है, है ना, सेक और कॉसेक है, और ये दोनों को जोड़ने के बाद 90 आता है, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 1। जैसे पिछला बनाए थे वैसे इसको भी बनाएंगे। तो अगर डिवाइड में है तो वैल्यू 1 और माइनस में है तो वैल्यू 0, ठीक है। चलिए अब आइए क्वेश्चन यहाँ पे, नौ सेक स्क्वायर ए माइनस नौ टेन स्क्वायर ए, तो क्या हो जाएगा, 9 कॉमन हो जाएगा, sec square A minus tan square A. अभी हम लोगों ने फॉर्मूला देखा, ये फॉर्मूला ये देखिए, sec square theta minus tan square theta कितनी आ जाएगी वैल्यू 1, तो क्या हो जाएगा बराबर नौ इंटू वन, तो कितना आंसर आ जाएगा 9, इसका सही आंसर 9, ठीक है। टेन ट्वेंटी सिक्स बटा कॉट सिक्सटी फोर क्या है, टेन ट्वेंटी सिक्स बटा कॉट चौंसठ। हमने क्या कहा, साइन कॉस हो, टेन कॉट हो, कॉस सेक हो, दोनों को जोड़ने के बाद 90 आए हो तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी 1, क्या आ जाएगी 1। तो इसको बनाने की भी जरूरत आपको नहीं है, सीधा वैल्यू क्या हो जाएगी 1 हो जाएगी, ठीक है। चलिए टेन एक्स बराबर 1, क्वेश्चन कह रहा है कि टेन एक्स बराबर 1 क्या है इसका मतलब, यानी टेन का कौन सा ऐसा डिग्री है जिस पर वैल्यू इसका 1 होता है, तो किस डिग्री पर वैल्यू 1 होता है, तो 45 डिग्री पर, तो सीधा इसका आंसर 45 डिग्री, ठीक है। तो जितने भी ये फॉर्मूला बताए ये इन्हीं फॉर्मूला या इन्हीं वैल्यू में से ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, है ना, इससे बाहर नहीं रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है आपका त्रिकोणमिति का कुछ अनुप्रयोग, है ना, और त्रिकोणमिति उन्हीं, उन्हीं दोनों से मिलकर के है। तो एक ठेकेदार बच्चों को खेलने के लिए 1.5 मीटर ऊंचा फिसलन पट्टी बनाता है। ये फिसलन पट्टी है, इसका ऊंचाई क्या है 1.5 मीटर, जो भूमि के साथ ती-, 30 डिग्री, कितना डिग्री 30 डिग्री। फिसलन पट्टी की लंबाई एल, ये लंबाई है, ध्यान में रखिएगा, ये एल आपको निकालना है, ठीक है। ये क्या है, कर्ण है, क्या है, कर्ण है। ये क्या है, लंब, ये क्या है? लंब, और इसको आप मानिएगा आधार है ही, जिस पर एंगल रहेगा वही आधार होता है, है ना, जिस पर एंगल रहेगा वही क्या होगा? आधार। अगर ये कोण रहता तीस डिग्री तो ये आधार हो जाता है ना, इसको ध्यान में रखेंगे। चलिए अब ये कह रहा है, अब हमारे पास फॉर्मूला है, फॉर्मूला को ध्यान में रखिए कि लाल बट्टे कक्का सब है ना, यानी पंडित बद्री प्रसाद हरिहरी बोल, ये भी मतलब याद रखने का अलग अलग तरीका। लंब आधार लंब, कर्ण कर्ण आधार, तो ये साइन, ये कॉस और ये टेन। तो साइन का क्या होता है? लंब बटा कर्ण, और कॉस का क्या होता है? आधार बटा कर्ण, और टेन का क्या हो जाएगा? लंब बटे आधार, यानी पी बी पी हरी हरी बोल, एक ही चीज। अब एक चीज ध्यान में रखो, फिसलन पट्टी की लंबाई, किसकी लंबाई? फिसलन पट्टी की लंबाई, ये आपको फाइंड आउट करना है। अब ये कर्ण है और ये क्या है? लंब है, तो लंब और कर्ण का रिश्ता किसके साथ है? लंब और कर्ण का रिश्ता कहाँ है? यहाँ पे, यानी परपेंडिकुलर हाइपोटेनस का रिश्ता किसके पास है? साइन के पास है, साइन के पास या साइन का उल्टा कॉसेक के पास। तो कॉसेक के पास जाना, उससे भी बना सकते हैं, इससे भी बना सकते हैं। तो साइन के पास ही चलिए, चलिए साइन, तो साइन तीस डिग्री, साइन तीस डिग्री बराबर लंब बटा कर्ण, तो लंब कितना है? 1.5, कर्ण कितना है? एल, ठीक है, यही निकालना है। साइन तीस डिग्री की वैल्यू एक बटा दो बराबर एक पॉइंट पाँच बटा एल। अब अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो एल बराबर क्या हो जाएगा? डेढ़ गुने दो, one point five into two यानी तीन, एल बराबर तीन मीटर। तो यानी कर्ण कितना हो जाएगा? फिसलन पट्टी की, पट्टी की लंबाई क्या हो जाएगी? तीन मीटर, ठीक है। तो इसमें आप ध्यान रखेंगे कि एक तो पहले आप फिगर बना लेंगे, त्रिभुज बना लेंगे, उसके बाद एक चीज जो दिया हुआ है और जो पूछ रहा है, जो दिया है और जो पूछ रहा है, ये दोनों जिसमें होगा उसी का हम लोग इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक है। चलिए सत्ताईस तो हमने देख लिया है, कॉस नब्बे minus theta sine theta sine A हो जाएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट, अब क्या है? वृत्त। वृत्त से क्वेश्चन देखिए, वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को क्या कहते हैं, है ना। वृत्त, ये वृत्त है और ये मान लो स्पर्श रेखा है, ठीक है। तो ये बिंदु को हम लोग क्या बोलेंगे? छेदक रेखा, स्पर्श रेखा, <laughs> थोड़ा सा गड़बड़ है यहाँ पे, स्पर्श बिंदु हो जाएगा, है ना, वही आंसर भी हो जाएगा, स्पर्श बिंदु। ठीक है, मूल बिंदु तो होगा नहीं, क्या हो जाएगा? स्पर्श बिंदु। ठीक है, चलिए, वृत्त और उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को हम लोग क्या बोलेंगे? स्पर्श बिंदु। ठीक है, ये आपके बुक का फिल इन द ब्लैंक से भी क्वेश्चन है। तो स्पर्श रेखा की जगह पर क्या हो जाएगा? स्पर्श बिंदु, टेंजेंट पॉइंट। ठीक है, फिर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, 29, एक बिंदु ए से जो एक वृत्त के केंद्र से 13 सेंटीमीटर दूरी पर है, वृत्त के स्पर्श रेखा की लंबाई 12 सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या है, कुछ भी तीनों में से कुछ भी चीज दिया दे सकता है ना, तो इसका कंसेप्ट को केवल समझना है आपको। ये मान लीजिए आपका वृत्त है, इस पर एक स्पर्श रेखा है और ये आपका केंद्र है। केंद्र जो होता है स्पर्श बिंदु पर 90 डिग्री का कोण बनाता है, तो ये 90 डिग्री हो गया, ये आपका एंगल हो गया। ठीक है, तो कर्ण कौन सा हो गया ये, ठीक है, कर्ण क्या हो गया ये, ये आपका आर यानी रेडियस हो गया, त्रिज्या होता है किसका, इस वृत्त का, और ये क्या है स्पर्श रेखा की लंबाई, तो स्पर्श रेखा की लंबाई आधार हो जाएगा, ये आपका लंब हो जाएगा और ये आपका कर्ण हो जाएगा। ठीक है, तो ये मान लीजिए ओ है, ये पी है और ये क्यू है, तो ओ पी स्क्वायर जो होगा वो क्या हो जाएगा, O Q square plus P Q square होगा ना। तो एक बिंदु ए से जो वृत्त के केंद्र से 13 सेंटीमीटर दूरी पर स्थित है, वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई 12 सेंटीमीटर है। कह रहा है कि ये आपका 13 सेंटीमीटर है और ये स्पर्श रेखा की लंबाई 12, तो आपको आर निकालना है। तो ये क्या हो जाएगा, हमको पता है कि कर्ण के अलावा दूसरा अगर भुजा निकालना है तो क्या करते हैं, कर्ण के स्क्वायर से अन्य भुजा के स्क्वायर को क्या करते हैं, घटा देते हैं। तो 13 का स्क्वायर माइनस 12 का स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, आर का स्क्वायर, है ना। अगर कर्ण निकालना है मतलब केंद्र बिंदु से, यानी यहाँ केंद्र से लेकर के और उस पॉइंट तक के बीच की दूरी अगर फाइंड करना है तब जोड़ना होगा दोनों के स्क्वायर, इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर जोड़ना होगा। और ये इन दोनों में से अगर इसको अगर फिर इसको भी निकालना होगा तो इसका स्क्वायर से इसको घटाना होगा, और अगर ये भी निकालना है तो इसके स्क्वायर से इसके स्क्वायर को घटाना होगा। तो तेरह का स्क्वायर माइनस बारह का स्क्वायर, तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन और बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, तो ये हो जाएगा आपका एक मिनट एक सौ उनहत्तर यानी one sixty nine minus one forty four, इसको घटाओगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो आर स्क्वायर बराबर क्या हो गया ट्वेंटी फाइव, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी फाइव, ठीक है, माइनस तो होगा नहीं, तो आर की वैल्यू फाइव। क्लियर है? तो ध्यान में रखेंगे अगर आ, कर यानी इन इस पॉइंट से इस दूरी से यानी केंद्र के बाह्य दूरी से अगर वृत्त के बाह्य दूरी से केंद्र तक की दूरी अगर दी हुई है तो अगर उसको निकालना है तो हम लोग जोड़ेंगे स्क्वायर करके, क्योंकि ये क्या होता है कर्ण होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, है ना। तो बाह्य बिंदु से कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है, किसी भी बाह्य बिंदु से वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। ठीक है, तो मान लो एक बाह्य बिंदु है, ध्यान में रखिए ये एक बाह्य बिंदु है, अब इस पर स्पर्श रेखा ये ये, इसके अलावा एक बिंदु से कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, दो। कितनी, दो। ठीक है, फिर ये पॉइंट रहेगा तो अलग स्पर्श रेखा होगा, इधर करेंगे तो क्या हो जाएगा प्रतिच्छेदित, दूसरा क्या हो जाएगा प्रतिच्छेदित हो जाएगा ना, बाकी अन्य। तो कितनी स्पर्श रेखा एक बिंदु से, एक बाह्य बिंदु से दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। क्लियर है? चलिए, अगर आपसे पूछा जाएगा कि एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, तब क्या हो जाएगा अनंत यानी इनफाइनाइट। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट चैप्टर, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। तो फॉर्मूला याद रखिए, क्या क्या फॉर्मूला है। वृत्त का जो सरकमफेरेंस होगा वो क्या हो जाएगा टू पाई आर. ठीक है, अर्धवृत्त का सरकमफेरेंस क्या हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा अर्धवृत्त। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल यहां से यहां तक का ये क्या हो गया, और अर्धवृत्त का सरकमफेरेंस या परिधि, ठीक है, अर्धवृत्त का परिमाप कि वृत्त का परिमाप, तो वृत्त का, तो ये वृत्त का परिमाप और वृत्त का परिधि है। तो अर्धवृत्त का परिमाप और परिधि क्या हो जाएगा, तो यहां से यहां तक का क्या हो जाएगा, टू पाई आर का आधा पाई आर, और यहां से यहां तक की लंबाई क्या हो जाएगी, टू are, तो क्या हो जाएगा, pi r plus two r, pi r plus two r, r को कॉमन कर लेंगे तो पाई प्लस टू, ये भी हो सकता है। ये क्या है, अर्धवृत्त का परिमाप। चलिए, वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। फिर ये वृत्त है, तो अगर कोई कॉर्ड है, कॉर्ड जो है वो इस वृत्त को दो भाग में विभाजित करे, एक कॉर्ड है ना, तो एक हो गया ये दीर्घ वृत्तखंड हो गया और ये लघु वृत्तखंड हो गया। क्या हो गया, वृत्तखंड, ठीक है। अच्छे, दूसरा त्रिज्यखंड, अगर केंद्र यानी त्रिज्या जो है अगर वृत्त को दो भागों में बांट रही है तो एक दोनों क्या हो जाएगा, उसको बोलेंगे त्रिज्यखंड, ठीक है। तो त्रिज्यखंड में क्या हो जाएगा, ये दीर्घ है मेजर और ये क्या है माइनर, ठीक है। अब क्षेत्रफल की जब बात आएगी तो अगर कोई भी त्रिज्यखंड है वो थीटा कोण बनाता है तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा थीटा बटा 360 गुने पाई आर स्क्वायर. जो थीटा दिया रहेगा उतना थीटा बटे 360 गुने पाई आर स्क्वायर. तो आर वृत्त वाले अर्धवृत्त का परिमाप क्या हो जाएगा, pi r plus two r, ठीक है, तो ये हो जाएगा। केंद्रीय कोण थीटा और आर त्रिज्या वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तो थीटा बटे 360 गुने पाई आर स्क्वायर, यही हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है कि 14 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के उस चाप की लंबाई क्या होगी जो केंद्र पर 90 डिग्री कोण अंतरित करती है, ठीक है। त्रिज्या कितनी है और क्या निकालना है, चाप की लंबाई, यानी परिधि के अनुसार, यानी ये है तो चाप की लंबाई आपको ये निकालना है। तो थीटा बटे 360 गुने टू पाई आर. चलिए, तो थीटा कितना है 90, नब्बे बटे तीन सौ साठ गुने दो गुने बाईस बटे सात गुने आर की वैल्यू कितनी है चौदह, फोर्टीन है ना, आर की वैल्यू फोर्टीन।
तो ये हो जाएगा फोर, सात दूनी के चौदह, दो दूनी के चार, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू, कितना हो जाएगा बाईस सेंटीमीटर। तो चाप की लंबाई कह रहा है तो परिधि समझ लेना है, परिधि यानी थीटा बटे तीन सौ साठ गुने टू पाई आर. अगर क्षेत्रफल कह रहा है तो थीटा बटे तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है आपका जो घन घनाभ शंकु यानी पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, इन सब का क्या है, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, ठीक है। तो चलिए फिर से हम लोग सबसे पहले इसमें फार्मूला रिवाइज कर लिए, फार्मूला याद है तो सारा क्वेश्चन बन जाएगा, है ना। तो घन, घन है तो घन का जो क्षेत्रफल हो जाएगा वो क्या हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर, आयतन क्या हो जाएगा ए क्यूब, ठीक है। घनाभ का क्या हो जाएगा two into L B plus B H into H L, two L B plus two B H plus two H L, ये भी कह सकते हैं, है ना। एरिया यानी वॉल्यूम क्या हो जाएगा L into B into H, आयतन क्या हो जाएगा लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, ठीक है। अगर एरिया ऑफ फोर वॉल्स चार दीवार, चार दीवारी का अगर रहेगा, यानी जो क्षेत्रफल पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है, हाँ वो क्या है, दो तरह के होते हैं, या तो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल या तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो ये आपका संपूर्ण है, ये भी क्या है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो अगर पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा तो ऊपर का जो पोर्शन होगा, ऊपर का पोर्शन और नीचे का पोर्शन, ऊपर और नीचे वाले को हटा देंगे तो ऊपर क्या है एल इंटू बी और नीचे भी क्या है एल इंटू बी, तो एल बी हटा देंगे तो क्या हो जाएगा two into B H plus two L H, H को कॉमन कर दें टू एच को तो एल प्लस बी, ये क्या हो जाएगा पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल किसका, घनाभ का। क्लियर है। चलिए अब जब पृष्ठ जो है वो वक्र है तब वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। पहला हम लोग देखेंगे सिलेंडर यानी बेलन, तो बेलन जो है तो उसका क्या हो जाएगा टू पाई आर एच, ये क्या हो गया कर्व पृष्ठ, कर्व क्षेत्रफल यानी पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, curve surface area C S A. अगर इसका संपूर्ण करेंगे तो two pi R H plus pi R square plus pi R square यानी टू पाई आर स्क्वायर. तो टू पाई आर को कॉमन कर देंगे, टू पाई आर कॉमन हो जाएगा तो एच प्लस आर हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, total surface area of cylinder, ठीक है। अगर इसका आयतन कहेगा तो आयतन क्या हो जाएगा, आयतन हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। शंकु में आइए तो शंकु में आप देखिएगा है ना। तो शंकु में ये एल है, ये एच है और ये एल है, आर है। तो इसका कर्व सरफेस एरिया यानी कर्व यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर एल। संपूर्ण यानी टोटल सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, पाई आर एल प्लस एक ही सर्कुलर, सर्कुलर पोर्शन है नीचे पाई आर स्क्वायर, तो यानी पाई आर कॉमन हो जाएगा तो एल प्लस आर, ये भी क्या हो जाएगा टोटल सरफेस एरिया किसका, कोन का। अच्छा, इसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, one by three pi r square h, one by three pi r square h, ठीक है। उसके बाद आ जाइए हम लोग देखेंगे स्फेयर। स्फेयर है तो क्या हो जाएगा इसका टोटल सरफेस एरिया, कर्व होता नहीं है इसका, तो क्या हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और आयतन क्या हो जाएगा चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है। अर्धगोले का इस तरह का अर्धगोला है तो क्या हो जाएगा two pi r square, pi r square total है सरफेस एरिया है, तो इसका क्या हो जाएगा two pi r square. Curve surface area इसका क्या हो जाएगा two, two pi r square curve surface area हो गया, यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो गया टू पाई आर स्क्वायर. तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो जाएगा two pi r square plus नीचे वाला पोर्शन पाई आर स्क्वायर, यानी क्या हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर. ये क्या हो जाएगा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल किसका, अर्धगोला का, हेमिस्फीयर का, ठीक है। और इसका आयतन क्या हो जाएगा, गोले के आयतन का आधा, तो गोला का क्या है चार बट्टा तीन, तो इसका हो जाएगा दो बट्टा तीन पाई आर क्यूब. क्लियर है? तो ये हो गया आपका अर्धगोले का आयतन। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए इसके आगे आइए छिन्नक, फ्रस्ट्रम। क्या होगा फ्रस्ट्रम। तो फ्रस्ट्रम में आप बात करेंगे, ये है फ्रस्ट्रम, है ना। आप, आप वो देखे हैं, बाल्टी देखे ही होंगे इस तरह से, ये उल्टा मान लीजिए, ठीक है। तो ये आपका एच, ये हो गया आपका एच, ठीक है। ये हो गया आपका एल, क्या हो गया एल। अब यहां पे दो रेडियस है, एक हो जाएगा आपका आर वन और दूसरा हो जाएगा आपका आर टू। क्या हो जाएगा आर वन और आर टू. अब देखिए एक चीज ध्यान में रखिए कि आपका जो बुक में जो दिया हुआ है, है ना, बुक में आर वन और are to को जो दिया हुआ है, are to को हमेशा छोटा दिया गया है, यानी इसको are to मान लिया गया है और इसको आर वन. तो आप भी ध्यान में रखें कि are to छोटा को ही मान लें, है ना, ऐसे उसका कोई फर्क पड़, पड़ने वाला नहीं है। आपको क्या ध्यान में रखना है, एक जगह केवल आप जब एल निकालिएगा तो बड़ा वाला से छोटा वाला को क्या कर देना है, घटा देना है स्क्वायर को, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले कर्व हम लोग निकाल लेते हैं वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कर्व, है ना। तो पाई क्या हो जाएगा, उसका आर एल था ना शंकु का, तो इसका हो जाएगा pi R one plus R two into L. Clear है। चलिए, तो एल बराबर एल पूछ देगा, फ्रस्ट्रम दे देगा यानी छिन्नक दे देगा और एल का मान निकालने के लिए पूछेगा। तो एल बराबर हो जाएगा एच स्क्वायर प्लस बड़ा वाला माइनस छोटा वाला का स्क्वायर, ये R one minus R two का स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा। क्लियर है। अच्छा, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, pi R one plus R two into L plus क्या हो जाएगा, नीचे का pi R one square plus ऊपर का पाई are to square, ये क्या हो जाएगा, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। आयतन क्या हो जाएगा, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है ना, तो आर स्क्वायर के जगह पर क्या हो जाएगा, R one square R two square plus R one into R two, ठीक है, इंटू एच, ठीक है, ये हो जाता है आयतन किसका, फ्रस्ट्रम का यानी छिन्नक का। क्लियर है। चलिए, तो सारे फॉर्मूला हम लोग यहाँ पे देख लिए, रिवाइज कर लिए, है ना। या तो फॉर्मूला पूछेगा या फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछेगा। चलिए यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन, यदि घन का धन नहीं है, घन होगा ना, तो घन का जो आयतन है वो 216 सेंटीमीटर क्यूब है, तो घन का किनारा कितना होगा यानी साइड। तो हमको क्या पता है, पता है कि ए क्यूब, ए क्यूब बराबर क्या हो जाएगा 216, तो 216 किसका स्क्वायर है, छः छः छत्तीस, किसका क्यूब है, तो ये क्या हो जाएगा, छः का तीन बार करेंगे तो छः छः छत्तीस छः का दो सौ सोलह, तो ए क्यूब बराबर क्या हो जाएगा छः क्यूब, तो ए बराबर कितना हो जाएगा छः। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस अगर दिए हुए हैं तो चार का क्यूब करिएगा तो कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह चौके चौसठ, नहीं आ रहा है, छः का कीजिएगा तो छः छः छत्तीस छः का दो सौ सोलह आ गया है ना, तो यही क्या हो जाएगा आंसर। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक शंकु की ऊंचाई 12 सेंटीमीटर है, एक शंकु है जिसकी ऊंचाई क्या दी हुई है 12 सेंटीमीटर, है ना, तो एच दिया हुआ है 12 सेंटीमीटर, आधार का व्यास 10 सेंटीमीटर, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी 5 सेंटीमीटर। शंकु की तिर्यक ऊंचाई, चलिए शंकु की तिर्यक ऊंचाई पूछ रही है, है ना। देखिए कि आ, ये शंकु है, ये आपका 5 सेंटीमीटर की आधार दिया हुआ है, और ये शंकु की ऊंचाई 12 सेंटीमीटर, ऊंचाई दी हुई है 12 सेंटीमीटर, आपको ये निकालना है एल, तो एल स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा दिस प्लस दिस, यानी 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर, क्यों 90 डिग्री यहाँ है ना, तो 12 का स्क्वायर क्या हो जाएगा एक सौ चौवालीस प्लस पच्चीस यानी वन सिक्सटी नाइन। ये किसका आया है? एल स्क्वायर का। तो एल बराबर क्या हो जाएगा? एल बराबर हो जाएगा रूट वन सिक्स नाइन, तो ये हो जाएगा तेरह। क्या हो जाएगा? तेरह। तो तेरह सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो इसका आंसर हो जाएगा तेरह सेंटीमीटर। शंकु की ऊंचाई अगर बारह सेंटीमीटर है, आधार का व्यास दस सेंटीमीटर है, तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई कितनी हो जाएगी? तेरह सेंटीमीटर। चलिए एक ये क्वेश्चन देखिए कि त्रिज्या बयालीस सेंटीमीटर वाले धातु के गोले को पिघला करके त्रिज्या छह सेंटीमीटर वाले एक बेलन के रूप में ढाला जाता है। गोला है जिसका त्रिज्या कितना है? बयालीस सेंटीमीटर है, उसको पिघला करके त्रिज्या छह सेंटीमीटर वाले बेलन के रूप में ढाला जाता है। बेलन का, बेलन की ऊंचाई होगी, बेलन की ऊंचाई क्या होगी? देखिए अगर पिघला करके एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित किया जाता है तो एक ही चीज बराबर होगा जो वो है आयतन। ठीक है, तो धातु यानी गोले का आयतन वो किसके बराबर होगा? बेलन के आयतन के, बेलन के आयतन के, है ना। तो चलिए हम लोग एक साफ ले लेते हैं बोर्ड। चलिए यहाँ पे बेलन का आयतन यानी पाई आर स्क्वायर एच बराबर गोले का आयतन चार बटा तीन पाई आर क्यूब, आर अलग कर देते हैं, आर क्यूब कैपिटल आर से, पाई पाई कैंसिल आउट, यानी आर स्क्वायर एच बराबर चार आर क्यूब बटा तीन। अब अगर हमको क्या निकालना है, एच निकालना है, तो एच बराबर क्या हो जाएगा, चार गुने आर क्यूब. किसका आर क्यूब है, देखिए यहाँ पे बयालीस सेंटीमीटर दिया हुआ है ना गोला का त्रिज्या, तो ये बयालीस हो जाएगा, बयालीस का क्यूब बटा तीन गुने ये आर जो है नीचे आ जाएगा तो आर स्क्वायर, तो या आर स्क्वायर ये कितना दिया हुआ है, आर दिया हुआ है छः सेंटीमीटर, तो छः सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, छः का क्यूब होगा। चलिए अब इसको हम लोग सॉल्व कर देते हैं। चार गुने बयालीस गुने बयालीस गुने बयालीस, गुना नहीं करना है, पहले काट पीट लेना है लिख करके, है ना, आसान हो जाएगा। छः गुने छः गुने छः, तो छः सत्ते बयालीस, छः सत्ते बयालीस, छः सत्ते बयालीस। अब ठीक है, अब क्या है, सात सात सात, सात सते उनचास गुने सात, तो कितना हो जाएगा? तीन सौ तैतालीस, तो चार गुने तीन सौ तैतालीस बटा तीन, ठीक है। तो कितना हो जाएगा? चार तिहाई बारह, चार चौके सोलह एक सत्रह, चार तिहाई बारह एक तेरह बटा तीन, कितना हो जाएगा? तीन चौके बारह एक सत्रह हुआ ना, तो तीन पचे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस, फिर तीन त्रिके नौ, तीन त्रिके नौ, चार सौ संतावन पॉइंट थ्री थ्री, है ना। तो यहाँ पे तो गड़बड़ दिख रहा है, देख लीजिए कहीं गड़बड़ हो रहा होगा बनाने में। कितना है? त्रिज्या बयालीस सेंटीमीटर वाले धातु को पिघला करके गोले, गोले को पिघला, एक गोले को पिघलाकर त्रिज्या छः सेंटीमीटर वाले एक बेलन के रूप में ढाला जाता है। तो बेलन का क्या हो जाएगा? पाई आर स्क्वायर एच, और गोले का क्या हो जाएगा? चार बटा तीन पाई आर क्यूब, है ना। तो आर स्क्वायर एच बराबर चार बटा तीन पाई आर क्यूब, तो चार आर क्यूब कितना हो जाएगा? बयालीस का तीन, तो बयालीस गुने बयालीस गुने बयालीस बटा तीन, छः गुने छः गुने छः, ठीक है। तो फिर क्या हो गया? छः सत्ते बयालीस, छः सत्ते बयालीस, छः सत्ते बयालीस, ठीक है, सेवन सेवन फोर्टी नाइन, है ना। फिर तीन सौ तैंतालीस गुने चार, ठीक है, चार तीन बारह, ठीक है, है ना। तो ये ठीक है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन गड़बड़ है या फिर ऑप्शंस गड़बड़ है, ठीक है, बाकी सब चीज़ तो ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे कि अगर त्रिज्या बयालीस सेंटीमीटर वाले धातु के गोले को पिघला करके त्रिज्या छः सेंटीमीटर वाले एक बेलन के रूप में ढाला जा रहा है तो ऊंचाई क्या होगी? तो बेलन का जो आयतन होगा यानी पाई आर स्क्वायर एच, वो क्या होगा? गोले के आयतन के बराबर होगा। तो गोला का आयतन क्या हो जाएगा? चार बटा तीन पाई आर क्यूब, है ना। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट चैप्टर देखिए, आपका आ गया मीन मीडियन मोड यानी सांख्यिकी, है ना। तो क्या है, इनमें से कौन सा संबंध सही है, तो सीधा आपको याद रखना है, है ना, तीन माध्यक बराबर दो माध्य प्लस बहुलक, क्वेश्चन पूछा जाएगा, है ना। ये यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर रहेगा, या तो आपका निकालने के लिए दे दे, है ना, माध्य माध्यक में से एक गायब कर दे और दूसरा निकालने के लिए दे दे, है ना। क्या करे, एक गायब कर दे और दूसरा निकालने के लिए दे, तब भी, है ना, तो आपको ध्यान में रखना है। तो क्या हो जाएगा, तीन माध्यक बराबर दो माध्य प्लस बहुलक, यानी थ्री मीडियन बराबर टू मीन प्लस मोड, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट दे, देगा अधिक प्रकार का तोरण और कम प्रकार का तोरण, है ना। तो अगर तोरण ऊपर से नीचे की तरफ देखो इस तरह का, ऐसे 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 डाउनवर्ड, तो ये क्या है, से अधिक प्रकार का तोरण, और इस तरह से जाएगा यानी बढ़ रहा है, है ना, तो से कम प्रकार, से कम, से कम, है ना, ये हो जाएगा से कम प्रकार का तोरण, और ये क्या हो जाएगा, से अधिक प्रकार का तोरण, ठीक है। चलिए, ये से कम प्रकार का तोरण है ना, और ये से अधिक प्रकार का तोरण, ठीक है। इधर संचयी बारंबारता और इधर सीमाएं रहेंगी। कौन सी सीमाएं, निम्न सीमाएं, और निम्न सीमाएं तो इससे अधिक प्रकार का तोरण, और ऊपरी सीमाएं इसमें तो ये हो जाएगा से कम प्रकार का तोरण, ठीक है। चलिए, ओगिव, तोरण का मतलब क्या होता है, ओगिव, ठीक है। अब यहाँ पे है कि एन कितना दिया हुआ है, एन पचास है, तो माध्यक क्या हो गया, तो कितना होगा, एन, एन बाई टू यानी फिफ्टी, तो फिफ्टी का कितना है थर्टी, तो क्या हो जाएगा थर्टी, फिफ्टी का कितना हो जाएगा थर्टी, ठीक है। अगर आप, अगर इसको आप बनाएंगे फॉर्मूला से, आ, आ, अगर आप जो माध्यक निकालने का फॉर्मूला है तो क्या है, जीरो से दस, ठीक है, ये अच्छा ये कौन सा तोरण दिया हुआ है, ये आपका कौन सा तोरण है, ये है से कम प्रकार का तोरण। ठीक है, से कम प्रकार का, ऊपरी सीमाएं दी हुई है, है ना, तो क्या है, से कम प्रकार का तोरण। तो ये जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास। फिर क्या है, जीरो से दस में क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी पाँच, जीरो से दस में सी एफ, ये है आपका सी एफ, तो पाँच, ये कितना है पंद्रह, ये कितना है पच्चीस, ये कितना है पैंतालीस, ये कितना है पचपन। तो एफ क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा पाँच, ये कितना हो जाएगा दस, है ना, पच्चीस में से पंद्रह फिर दस, पैंतालीस में से पच्चीस बीस, पचपन में से पैंतालीस दस। ठीक है, अब क्या है इसमें सी एफ कौन है, ये है ना, तो एल क्या हो जाएगा twenty, L plus N by two, C F minus पंद्रह, पच्चीस में से पंद्रह तो क्या हो जाएगा दस बटा एफ क्या है दस गुने एच क्या है दस, तो ये ये एक, बीस और दस तीस, यहाँ से भी क्या आ जाएगा थर्टी आएगा। क्लियर है। तो ये जब भी इस तरह से रहेंगे संचयी बारंबारता और ऊपरी सीमाएं का ग्राफ, तो ये क्या है से कम प्रकार का तोरण। ठीक है, और अगर ऊपर से नीचे की तरफ है तो से अधिक प्रकार के का तोरण, और ये क्या होगा निम्न सीमाएं। ठीक है, स्वाभाविक सी बात है निम्न सीमा रहेगा तभी ना उससे अधिक प्रकार का तोरण होगा, और अगर ऊपरी सीमाएं हैं तो उससे कम प्रकार का तोरण। चलिए फिर इसमें हम लोग देखेंगे फॉर्मूला याद कर लीजिए, माध्यक का formula L plus N by two minus C F, अभी हमने जो इस्तेमाल किया, बाई एफ इंटू एच, ये सी एफ है ना, ये किसका है माध्यक यानी मीडियन। मॉड का क्या है एल प्लस है ना F one minus F zero by two F one minus F zero minus F two into H. Clear है। और माध्य का क्या है तो summation F one X one by चाहे सीधे एफ एक्स या F I X I by summation F I, ये किसका है माध्य का। क्लियर है। तो ये माध्य माध्यक बहुलक का तीनों का फॉर्मूला है, या तो सीधा फॉर्मूला ही दे देगा, है ना।
और बाकी अगर नहीं है तो ये जो क्वेश्चन सबसे ऊपर में था, माध्यक और बहुलक और माध्य के बीच का संबंध है, है ना, इससे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चलिए लास्ट टॉपिक, प्रायिकता। असंभव घटना की प्रायिकता जीरो, संभव घटना की प्रायिकता जीरो से वन के बीच में, है ना। प्रायिकता कहाँ से कहाँ तक हो सकता है, या तो जीरो हो सकता है, या तो वन हो सकता है, या ये दोनों के बीच में हो सकता है। यानी पी ई जो होगा वो जीरो से बड़ा और बराबर हो सकता है और वन से छोटा या बराबर हो सकता है, ठीक है। पी ई क्या क्या नहीं हो सकता है, माइनस में नहीं हो सकता है, प्रायिकता माइनस में नहीं हो सकता है। और क्या हो सकता है, एट बाई फाइव ये भी नहीं हो सकता, वन से बड़ा भी नहीं हो सकता है, निगेटिव में नहीं हो सकता है। अगर परसेंटेज में दिया हुआ है तो हंड्रेड परसेंट से ऊपर नहीं हो सकता है। क्लियर है, इसका आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, एक थैले में चार लाल और छह काली गोलियां हैं, एक गोली निकालने पर काली होने की प्रायिकता, तो काला क्या गो है, छः गो, छः काला है तो छः बटे टोटल गोली क्या गो है, छः और चार दस, तो छः बटे दस, इसको काटिए तो काटिएगा तो दो तिहाई छः, दो पचे दस, यानी तीन बटा पाँच। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, तीन बटा पाँच, है ना। तो ये जो गोली निकालने वाली भी प्रायिकता है, यहाँ से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो के साथ, सब्जेक्टिव के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, thank you for the watching, all the best for the exam.